हेलो फ्रेंड वेलकम टू टेक्निकल एस्टीडी चैनल इस वीडियो में हम डीसी मोटर के बारे में पढ़ेंगे तो देखेगा डीसी मोटर क्या होती है टाइप सोफ डीसी मोटर भी पढ़ेंगे इस वीडियो में तो देखेगा किस टाइप की डीसी मोटर होती है सबसे पहले DC motor जो होती है permanent magnet DC motor separately excited DC motor self excited DC motor और इसके type होते हैं DC series motor, DC cent motor और DC compound motor इसके भी type होते हैं DC compound motor के तो इस वीडियो में हम पूरे detail के साथ DC motor के बारे में पढ़ेंगे तो सबसे पहले समझते हैं DC motor work किस तरह से करती है और होती क्या है DC motor तो DC motor जो होती है देखेगा electrical energy को mechanical energy में convert करती है DC motor जो है electrical energy को mechanical energy में convert करती है तो DC motor का जो सिधान्त है DC motor का जो सिधान्त है principle है इसमें current caring conductor current caring conductor को घूमने वाले part में रखा जाता है current caring conductor यानि किसमें हम current flow कराएंगे और इसके rotor जो ये घूमने का part होगा इसे उस mechanical field में रखा जाता है तो इसकी जो magnitude होता है उस force का जब ये घूमती है तो F बराबर BIL BIL sin theta से उसका magnitude find कर सकते हैं और इसकी जो direction होती है filming left hand rule direction जो होती है filming के left hand rule से find कर सकते हैं left hand rule तो इस वीडियो में हम type of motor भी पढ़ेंगे देखेगा permanent magnet type motor सबसे पहले motor के जो type में है permanent magnet type motor है DC motor है second है separately excited DC motor third है self excited DC motor और इसके बाद है self excited DC motor के तीन type होते हैं पहला DC series motor second होता है DC sent motor third है DC compound motor और DC compound motor भी two type की होती है एक होती है long sent एक होती है short sent compound motor और short sent और long sent भी दो पर type की होती है cumulative और differential cumulative compound motor और differential compound motor तो सबसे पहले हम permanent magnet type DC motor पढ़ेंगे तो permanent magnet type DC motor क्या होती है देखेगा permanent magnet type DC motor AC motor होती है जिसमें ये जिसमें अवश्यक magnetic field permanent magnet का यूज़ करके उत्पन क्या जाता है permanent magnet क्या होता है permanent magnet होता है जिसमें उसका magnet हमेशा रहता है उसमें magnet होता है देखा होगा आपने नोर्थ पॉल होता है साउथ पॉल होता है तो उसका हमेशा magnet रहता है उसमें एक नोर्थ पॉल होता है एक साउथ पॉल होता है वो जनरली हमेशा उसमें magnet रहता है उसका यूज़ करके बनाया जाता है इस पिरकार की motor को पॉल को exciting अलग से supply दे अलग से supply देने कब सकता नहीं होती है इसमें और इसका यूज कहां कहां होता है समानीत एक कम capacity की होती है और इसका यूज होता है 6 v 12 v 12 और 24 v 16 कहीं होता है । इसनी supply पर इसका यूज के रहता है ये फिराफ्ट की जा सकती है इसका उप्योग क्या है DC motor का permanent magnet type का उप्योग क्या है इसका उप्योग समान नहींत है automobile field में क्या जाता है जैसे गाड़ी के fiber वाइफर जो होते हैं उनमें भी इसका यूज़ होता है गिलास window गिलास के सीसे में जो उपर नीचे होते हैं उसमें भी permanent magnet type DC motor का यूज़ होता है सबसे पहले अब दूसरे नमबर पर पढ़ेंगे separately excited DC motor separately excited DC motor इस type से उसका डायगराम होता है यह field winding होती है यहाँ यह armature का armature होता है इसमें बेक EMF बनता है और इसमें armature resistance होता है current load current armature current होती है यह load current होती है यहाँ से DC supply देते हैं इसमें तो इसमें क्या होता है separately excited DC motor की winding जो होती है field winding DC center motor generator की तरह ही होती है पतले wire की बनी होती है इस motor का use वहाँ क्या जाता है जहाँ पर field flux को control करके speed को control क्या जाता है तो DC और इसका उप्योग क्या जाता है DC servo motor में E rixa जो होती है इसमें भी DC separately excited DC motor का use क्या जाता है इसके बाद third type आता है हमारा self excited DC motor पहले इसके formula समझ लेते हैं कुछ formula होते हैं तीन type के formula इसमें बनते हैं current का formula बनता है IA बराबर IL और voltage के लिए formula होता है EB बराबर V minus IAR minus bruce drop अगर bruce drop दी हों तो वो भी खटा देते है power के लिए होता है load में power होती है P बराबर V IAR armature में power होती है EB into में IAR EB जो होता है ये bake EMF होता है bake EMF इसलिए कहते हैं armature में induced EMF जो होता है bake EMF कहलाता है क्योंकि ये supply voltage का विरोध करता है इसके बाद third type की DC motor पढ़ेंगे हम self excited DC motor self excited DC motor जो होती है वो तीन type की होती है first type है उसका DC series motor तो DC series motor की contraction कुछ इस type सो होती है तो समझते हैं DC series contraction DC series motor की contraction में ये armature होता है यहाँ पर इसका armature resistance होता है और ये bake EMF होता है और ये armature current होती है यहाँ पर इसके series में एक series winding लगा देते है इसके series में एक series winding लगाते है जिसका resistance होता है series resistance होता है और इसमें series current होती है और इसमें load current होती है और यहाँ से DC supply दी जाती है तो इसमें तीन type के formula इसमें भी बनते हैं और DC series motor जो है variable speed के लिए चलाए जाती है, variable speed के लिए चलाए जाती है और ये load पर depend नहीं करती है ये load पर depend नहीं करती है sorry load पर depend depend करती है no load speed जो होती है, no load speed generally high होती है dangerously high होती है इसका starting torque कुछ होता है high होता है, और देखें का इसमें 3 type के जो formula बनते हैं IK और VK और power के तो वो किस टाइप से बनते हैं, current के लिए formula क्या होते हैं, I बरावर IA बरावर IAC यहाँ से load current इसके बरावर होगी क्योंकि ये 3 current series में है load current भी series में है series current, series में जो resistance लगा है उसमें जो current flow रही है, वो भी series में है और armature current भी series में है इसलिए ये 3 current जो होगी series में है तो 3 बरावर होगी और voltage के लिए क्या होगा voltage होता है, इसमें BAKEMF बरावर होता है क्योंकि BAKEMF supply voltage से अधिक होता है तो क्या होता है, BAKEMF बरावर V-IAR-IAC-RAC और इसमें बुरुष ड्रोप दिये हो तो वो भी घटा देते हैं बुरुष ड्रोप भी इसमें से घटा देते हैं और power के लिए भी formula क्या होगा load में power क्या होगी load में power होती है V into IL क्योंकि power होती है P बरावर V into I तो load में current होगी and into में voltage और इसे तरह armature में जो power होगी EB into में I होगी इसका use कहा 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 जाता है यूज होता है इसका इसकी construction इस type सो होती है देखेगा इसमें ये armature होता है और इसमें आर्मेचर रसिस्टेंस होता है और इसमें बेक EMF होता है और आर्मेचर करंट होती है यहाँ पर आर्मेचर करंट होती है यह लोड करंट होती है इधर की और और यह संटर रसिस्टेंस होता है देखेगा संटर रसिस्टेंस जो होता है number of turn इसमें अधिक होते हैं और इसका resistance जो होता है RSH होता है यानिके center resistance और current जो फिलो होती है इसमें ISC, ISH, sorry ISH current फिलो होती है इसके भी तीन formula होते हैं current का formula, voltage के formula और power के formula तो किस type से current के formula होंगे current देखेगा किस type से होगी जब यहाँ से load current गई तो यहाँ से junction आया तो current two part में divide हो जाएगी एक इस part में हो जाएगी और एक आगे चली जाएगी जो के यहाँ पर center में चली जाएगी तो क्या होगा, IL बरावर होगा IA plus ISH क्योंके current जो है parallel में लगा हुआ है center resistance इसलिए current two part में divide हो जाएगी IA और ISH में तो current जो हो जाएगी load current बरावर होगी IA plus ISH और ISH में जो current होगी वो किस तरह से निकाल सकते हैं total voltage बटे में center assistance इसके बाद इसमें voltage का formula होगा EB बरावर होता है V minus IA R R V minus IA R R यानि कि R मेंचर drop हम इसमें से घटा देंगे यहाँ देखेगा R मेंचर में जो drop होगे वो हम total voltage में से यहाँ जो supply voltage होगी उसमें से हम R मेंचर drop गटा देंगे तो voltage का formula आ जाएगा power भी two type की होती है एक load में power होती है और एक R मेंचर में power होती है load में power सेम होती है V into IA series motor में भी यही थी और संटे motor में भी यही है और R मेंचर में power होगी EB into IA यह constant speed के लिए जानी जाती है यह constant speed के लिए होती है और DC series motor जो है variable speed के लिए होती है यह speed इसकी speed जो है node dependent on load load पर depend नहीं करती है इसकी speed और medium starting torque होता है series motor का load पर depend करती है series motor और starting torque उसका high होता है इसका medium होता है और इसका use का होता है उपयोग होता है let's में होता है drills में होता है और boring meals में होता है और sharps में होता है और sipping and weeping machines में भी इसका use weeping machine में भी इसका use होता है इसके बाद नेस टाइप है DC compound motor तो दिखेगा इस DC compound motor को हम इसके 5 second में पढ़ेंगे समझ लेते हैं DC compound motor 2 type की होती है एक long sunt और एक short sunt long sunt compound motor जो होती है और short sunt compound motor भी 2 type की होती है cumulative और differential तो उसका हम 5 second में पढ़ेंगे thank you for watching दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई तो like कीजिए, share कीजिए और channel को subscribe कीजिए, thank you for watching